Evening everybody and welcome to Kreatryx channel my dear friends. We are live here with another lecture of power system. और बच्चों आपको दिख रहा है आज क्या कवर करने वाले हैं। We are going to cover HVDC. तो बच्चों आज HVDC कवर करने वाले हैं और इसमें हम लोग ये देखने वाले हैं कि HVDC सिस्टम क्या होता है, कैसे ऑपरेट करता है, क्या इसके पीछे का लॉजिक है, क्या सिस्टम की कंस्ट्रक्शन है, एक एक एलिमेंट लगा है तो क्यों लगा है, ये सारी बातें, ये सारी बातें बच्चों आपके लिए हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं इन दिस लेक्चर HVDC. तो बच्चों अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक पहले दबा दो, बहुत मजा आने वाला है। स्टोरी भी आपके साथ एक शेयर करने वाला हूं, तो लाइक सब लोग हिट कर दें और बेटा शेयर, शेयर जरूर करना। सभी बच्चा पार्टी शेयर करेगी, एक एक बच्चे के साथ शेयर करोगे। कॉलेज वाले स्टूडेंट स्पेशली अपने कॉलेज के ग्रुप्स में ये वीडियो शेयर करने वाले हैं, क्योंकि बेटा इस सेमेस्टर में आपके power system भी होगा और सेमेस्टर में भी हेल्प आउट करेगा एंड साइड बाय साइड बेटा GATE और ESE में रैंक भी आपको दिलवा के रहेगा। तो जब इतनी मजेदार वीडियो आने वाली है तो बेटा शेयर और लाइक तो बनता है, ठीक है। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो एंड में यार कमेंट करके जाना कि क्या लगा, कैसा लगा, बढ़िया लगा कि नहीं लगा। तो एंड तक वेट करो, अगर मजा आया तो कमेंट जरूर करना। और आप जानते हो हमारी वीडियो का पैटर्न कि at the end of the video I will solve 3 questions, जिसमें कि आपको टाइमर मिलता है और उसके अंदर आपको करेक्ट आंसर करने होते हैं। तो वही बच्चा करेक्ट आंसर दे पाएगा जो इस सेशन को पूरा अटेंड करेगा। Now let's get started dear friends. So let me first introduce myself my dear friends. My name is Ankit Goyal. I got AIR 1 twice in GATE in 2014 and 18. I was awarded the President of India Gold Medal in the year 2013 when I graduated from IIT Indore. Till date, I have trained more than 1 lakh students in the online and the offline classes. And my dear friends, presently I am working as a director at Unacademy for GATE department. But बच्चों ये सब क्रेडेंशियल अपनी जगह हैं, आपको पता है मैटर क्या करता है। मैटर करता है इंटेंट और कंटेंट। तो बेटा यहां इंटेंट भी बेस्ट है और कंटेंट भी बेस्ट है। इंटेंट कैसे बेस्ट है? आप लोगों को रैंक दिलवाना है, आप लोगों का सपना पूरा करना है, आपके माँ-बाप का सपना पूरा करना है कि मेरा एक एक बच्चा सक्सेसफुल होगा लाइफ में, चाहे GATE में, चाहे ES में, चाहे स्टेट पीएसयू में, कहीं भी जाए बच्चा लेकिन सक्सेसफुल होगा लाइफ में, आगे बढ़ेगा और अपने परिवार को, अपनी लाइफ को आगे लेके जाएगा। और इसी सपने के साथ बेटा दिन रात आपके लिए लेकर के आ रहे हैं न्यू न्यू वीडियोस और आपके लिए लेकर के आ रहे हैं बेहतरीन फॉर्म में content and that too absolutely free of cost. तो यार अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं और मुझसे और सीखना चाहते हो तो यहां पे जरूर जाना tinyurl.com/ankitese। ये लिंक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो बच्चे GATE 2021 देने वाले हैं। क्यों मेरे बच्चों? क्योंकि ये वाला power system यार कम से कम जनवरी जाएगा, तो जो बच्चे जल्दी खत्म करना चाहते हैं तो यहां पे power system के मैंने कुछ टॉपिक्स इसी साल पढ़ा रखे हैं।
जैसे power system प्रोटेक्शन मैंने कवर कर रखा है और एट प्रेजेंट मैं लोड फ्लो एनालिसिस भी कवर करा रहा हूं। तो बेटा साइड बाय साइड कवर कर सकते हो, डेली एक की जगह दो घंटा पढ़ सकते हो और आप बेहतरीन वे में दिसंबर के अंदर अंदर अपना ये कोर सब्जेक्ट कंप्लीट कर सकते हो। So only on tinyurl.com/ankitese। इसके अलावा बेटा बहुत सारी यहां क्वेश्चन सीरीज मिलेंगी प्रैक्टिस के लिए, तो प्रैक्टिस अनलिमिटेड हो जाएगी, प्रैक्टिस अनलिमिटेड हो जाएगी। और एक चीज जान लेना यार कि practice makes a man perfect. तो अगर आपको GATE की तैयारी करनी है तो बेटा practice is very very important. और यहां तो बेटा जो प्रैक्टिस होती है वो वीडियो सोल्यूशन के साथ होती है, इससे बेहतर प्रैक्टिस शायद ही कंट्री में आपको कोई और दे पाए सिवाय Unacademy के। तो यहां पे आपको एक एक क्वेश्चन समझाया जाता है, उसका वीडियो सोल्यूशन कराया जाता है, and then you just keep on growing, you just keep on moving forward. और बच्चों इतना ही नहीं, आपके लिए हाजिर है इंडिया की सबसे पहली वीडियो बुक, जिसके अंदर इस चैनल के सारे लेक्चर्स हैं, सारे lecture chapter by chapter, video by video, PDF by PDF हमने सारे दे दिए हैं। और अगर आप इस वीडियो बुक को रेफर करते हो तो बेटा इंडिया में कोई और किताब की जरूरत नहीं पड़ेगी रैंक निकालने के लिए। कभी किसी से यह नहीं पूछना पड़ेगा सर इस सब्जेक्ट की कौन सी किताब पढ़ें, क्योंकि बच्चा बच्चा यही बोलेगा भैया अंकित सर की वीडियो बुक पढ़ो, उसके अलावा कोई किताब नहीं लगती रैंक लाने के लिए। तो बेटा इतना बेहतरीन कंटेंट, इतना बेहतरीन अरेंजमेंट, जिस चीज के लिए लोग आपसे तीस तीस चालीस हजार की फीस चार्ज कर लेते हैं, वो हम आपको दे रहे हैं एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। तो बिल्कुल वेट ना करते हुए ये लिंक यार ब्राउजर में डालना, और कोई गधा प्रसाद ये मत पूछना सर लिंक कहां डलता है, लिंक बेटा डलता है ब्राउजर में। सर जी ब्राउजर क्या होता है? Google Chrome, Internet Explorer, Microsoft Edge, कोई भी मोजिला कहीं भी डालो, इसको एड्रेस बार में डाल देना बेटा, पेज खुल जाएगा और इसी तरीके से रास्ता भी खुल जाएगा GATE रैंक का। इसके अलावा देखो जो लोग प्लस पे आते हैं वो जीते हैं मेंटोस जिंदगी। कैसे? क्योंकि उन्हें मिलती है टॉप एजुकेटर की डेली लाइव क्लास, उन्हें मिलते हैं होमवर्क के लिए क्वेश्चंस, उन्हें मिलते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस का एक बैंक, उनका होता है हर संडे क्विज, उन्हें मिलती है test series, crash course, doubt clearing. तो बेटा जब इतने सारे फीचर एक साथ जुड़ करके एक प्लेटफॉर्म पे मिल जाते हैं ना, तो एक एवरेज बच्चा भी एक टॉपर बनने का सपना देख पाता है। तो रैंक बेटा आप यूट्यूब से भी ला सकते हो, I don't deny we are giving you the best of the content on the YouTube, but बेटा यूट्यूब पे रैंक लाने के लिए मेहनत ज्यादा लगेगी, और वहीं वहीं बेटा अगर आप प्लस पे तैयारी करते हो तो मेहनत कम लगेगी। जैसे ऐसा सोचो कि अगर आप फ्लाइट में बैठे हो तो बस आपको बैठना और आप पहुंच जाओगे, और साइकिल चला के जाओगे तो बेटा खुद ही चलाना पड़ेगा, खुद ही थकोगे। तो यूट्यूब से भी हर वो बच्चा रैंक ला सकता है जो दिन रात एक हो करके मेहनत कर सकता है, वो बहुत बेहतरीन रैंक ला सकता है। और इस ईयर आने वाली है, मैं आपको पहले ही स्पॉइलर दे रहा हूं, मैं ये कोई प्रिडिक्शन नहीं कर रहा बेटा, ये स्पॉइलर है क्योंकि ऐसा होने वाला है।
ऐसा होने वाला है, that is for sure. लेकिन प्लस पे से वो बच्चा भी रैंक ला सकता है जो शायद पहले से उतना प्रिपेयर्ड और उतना इंटेलिजेंट नहीं है। और प्लस से भी बढ़िया प्लेटफॉर्म बना दिया भैया अब तो Unacademy ने, that is iconic. Sir ji iconic क्या बेटा? आइकॉनिक वो Subscription है जो बच्चे बच्चे को आइकॉनिक बना सकता है, बच्चा बच्चा अपनी छाप छोड़ सकता है gate exam के अंदर। कैसे? क्योंकि बेटा यहां ना आपके पीछे एक बंदा लगा दिया जाता है डेडिकेटेडली, जिसका काम यह है बार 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 आपको एक ही चीज याद दिलाना कि भैया मेहनत कर लो, कि भैया मेहनत कर लो, बिना मेहनत के नहीं बढ़ पाओगे, नहीं पढ़ पाओगे, ऐसा हो ही नहीं पाएगा। तो अगर आप भी चाहते हो यार आपको इतनी पर्सनलाइज अटेंशन मिले, इतना पर्सनलाइज आपको एक्सपीरियंस मिले, तो बेटा बिल्कुल आइकॉनिक ले लेना, पर्सनल कोच की गाइडेंस में तैयारी करो जो आपकी एक एक स्ट्रेटेजी बनवाता जाएगा, आपका टाइम टेबल बनवाता जाएगा, शेड्यूल रूटीन सब बनवाएगा, ठीक है। और हर दो हफ्ते में आपके साथ एक लाइव वीडियो सेशन करेगा जहां आपको मोटिवेट भी करेगा, आपकी स्ट्रेटेजी भी बनवाएगा। आपको बेटा Unacademy से स्टडी मटेरियल भी एक्स्ट्रा मिलेगा और एजुकेटर्स की भी पर्सनल गाइडेंस मिलती है। अभी रिसेंटली मैंने सेशन लिया था GATE 21 और 22 के लिए Unacademy आइकॉनिक यूजर्स के लिए, जहां उनको पूरा प्लान बताया था how can they proceed. इसके अलावा बेटा डाउट क्लियरिंग का स्पेशल फीचर मिलता है जहां आप मैसेज में डाउट डालते हो और विद इन आवर्स आपका डाउट आंसर कर दिया जाता है, क्योंकि बैकएंड पे पूरी की पूरी टीम बैठी है सिर्फ और सिर्फ आपके डाउट्स बताने के लिए। तो इतनी प्रिविलेज मिलती है बेटा सिर्फ आइकॉनिक के अंदर, और करना कुछ नहीं है, दोनों में जो चीज पसंद आए कुछ भी मत करना, गेट Subscription करके बेटा एक कोड है, एक मंत्रा है सक्सेस का। क्या है वो मंत्रा सक्सेस का? Ankit ESE। ये कोड आपको दिलाता है इमीडिएट 10% डिस्काउंट और GATE में रैंक लाने का एक मौका, GATE में एक टॉपर बनने का मौका। तो बेटा ये कोड मत भूलना, ठीक है। जैसे कहते हैं ना मंत्र का जाप करना, ऐसे ही Ankit ESE कोड का जाप लगा रहना चाहिए और इससे आगे ही आगे बढ़ते जाओगे मेरे भाई, क्योंकि Ankit ESE के साथ आपको मिलता है 10% डिस्काउंट और मेरी पर्सनल गाइडेंस। तो then you can go ahead and only ahead. चलिए अब शुरू करते हैं आज का लेक्चर, क्योंकि ये सारी इंफॉर्मेशन बेटा बहुत बच्चों के लिए जरूरी थी जो लोग आगे बढ़ना चाहते हैं, जो लोग तैयारी करना चाहते हैं। But now let's come to the original topic HVDC। तो बच्चों आपको यहां HVDC का एक ट्रांसमिशन सिस्टम दिख रहा होगा। इसमें क्या है देखो, जैसे विंड पावर है, विंड हो सकती है, सोलर हो सकती है, यहां पे आपका न्यूक्लियर, थर्मल, कोई भी पावर हो सकती है, उसे हमने ट्रांसमिट किया। फिर हमने एसी टू डीसी कन्वर्टर लगाया। एसी टू डीसी कन्वर्टर को क्या बोलते हैं सारे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स बता सकते हैं, और अब तो बिल्कुल बता सकते हैं क्योंकि मैंने पावर इलेक्ट्रॉनिक्स पूरा कवर करके दिया है बेटा आपको यूट्यूब पे। तो क्या होता है, दिस इज अ रेक्टिफायर। और फिर बेटा HVDC transmission लाइन देखो दो ही वायर दिख रही हैं, क्योंकि एक फॉरवर्ड एक रिटर्न, क्योंकि करंट को क्लोज पाथ के लिए एक फॉरवर्ड और एक रिटर्न पाथ चाहिए, तो दो वायर जा रही हैं। और फिर क्या लगा दिया डीसी टू एसी। अब यार ये भी बता दो डीसी टू एसी कन्वर्टर क्या होता है? ये होता है इन्वर्टर। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, ये होता है इन्वर्टर। तो बेटा यहां से बनाया डीसी, डीसी को किया ट्रांसमिट, ट्रांसमिट करने के बाद बनाया एसी और वापस आगे एसी चला गया।
हमारे घर को भी चाहिए एसी, जनरेशन भी है एसी, तो भैया डीसी काहे आया, डीसी क्यों आया? तो ये भी अब आज हम बात करेंगे कि डीसी क्यों लाना जरूरी था, डीसी लाना इतना क्या अनिवार्य हो गया, इतना क्या जरूरी हो गया कि हमारा जब जनरेशन और कंजम्पशन एसी था तो बीच का स्टेप डीसी क्यों बना। ये सारी बातें आप सीखने वाले हो इस लेक्चर के अंदर और बहुत फन लेक्चर होने वाला है, बहुत एंजॉय करने वाले हैं। अब सबसे पहले यार, इससे पहले हम आगे बढ़े, एक कहानी सुनते हैं। एक कहानी सुनते हैं बेहतरीन दो साइंटिस्ट की, जो कि शायद इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के सबसे बड़े साइंटिस्ट हैं, एडिसन एंड टेस्ला। ठीक है, टेस्ला को तो इतना तक बोला गया he is the father of electrical engineering. ठीक है, अब चलो कहानी टाइम, स्टोरी टाइम। ठीक है, तो यार देखो, एडिसन एक बहुत बड़ा साइंटिस्ट था और बहुत अलग-अलग इन्वेंशन किए उन्होंने। फोनोग्राफ किया, इसके अलावा बल्ब का इन्वेंशन किया, ये सारी चीजें आइन-, अ, एडिसन ने इन्वे-, अ, इन्वेंट किया। अब यार एडिसन एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे जहां पावर ट्रांसमिशन की बात थी और पावर ट्रांसमिट करने का प्रपोजल था डीसी पे। एडिसन ने जो सिस्टम डिजाइन किया that was DC. So he wanted the power to transmit as a direct current. DC तो आप लोग समझते होगे यार, I don't think I need to explain. अब यार इन्होंने क्या किया ना, सबसे पहले एक मेले में दिखाया बल्ब ही बल्ब जला के। अब भैया दुनिया हो गई चकाचौंध, ये क्या हो रहा है भाई, इतनी रोशनी, इतना ग्लैमर। तो एक फेयर को होस्ट किया, उसके अंदर सारी लाइटिंग हमने की डीसी से। अब यार डीसी में ना एक समस्या खड़ी हो गई। कोई मुझे बता सकता है मेरा बच्चा कि डीसी में क्या समस्या खड़ी हो गई? डीसी में बेटा यह समस्या खड़ी हो गई कि डीसी लंबे डिस्टेंस तक नहीं जा सकी। डीसी जब जब लंबे डिस्टेंस के लिए भेजने की कोशिश की गई बेटा, तारें इतनी गर्म हो गई कि बहुत ज्यादा पावर का लॉस आ गया, बहुत ज्यादा पावर का लॉस आ गया। तो मजबूरन, मजबूरन जो पावर स्टेशन है ना, वो लोड से एक मील तक के डिस्टेंस में ही रखा जा सकता था। इससे ज्यादा दूर रख देने से क्या हो रहा था, लॉसेस आ रहे थे सर, एफिशिएंसी गिर रही थी सर, कॉस्ट वेस्ट हो रही थी। आप जानते हो बेटा पावर की कॉस्ट होती है, बिजली का बिल सबके घर आता है, ठीक है, तो पावर की एक कॉस्टिंग होती है। तो अगर उतनी पावर वेस्ट होगी तो भैया पैसा भी वेस्ट होगा। अब ये तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा कि इतना लॉस आ जाए। तो एडिसन को क्या करना था यार, डीसी के सिस्टम्स को इंप्रूव करना था एनी how, ताकि, ताकि कम लॉसेस के साथ पावर ट्रांसमिट की जा सके। अब टेस्ला भी एक साइंटिस्ट थे, तो टेस्ला एडिसन से जुड़े ट्रैवल करके आए और टेस्ला को यार एक प्रोजेक्ट दिया गया कि यार ये डीसी का ट्रांसमिशन इंप्रूव कर दो। समहाउ हमें डीसी का ट्रांसमिशन ऐसा इंप्रूव करना है कि ये लंबे डिस्टेंस तक जा पाए।
अब आप कहोगे सर डीसी में लॉसेस ज्यादा क्यों थे? बेटा देखो, power system के शुरुआत में ही बताया था, लॉस मिनिमाइज करने के लिए वोल्टेज करनी पड़ती है हाई। अब डीसी में ना ये वोल्टेज को स्टेप अप करने का कोई रास्ता ही नहीं था, कोई रास्ता ही नहीं था, ठीक है। चलो भाई, तो इस वजह से डीसी में लॉसेस ज्यादा थे। अब टेस्ला ने काम तो करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन यार टेस्ला जो था ना, टेस्ला साइंटिस्ट जो थे, he was a firm believer in AC. वो एसी को बहुत मानते थे, ऑल्टरनेटिंग करंट को। तो यार उन्होंने ऑल्टरनेटिंग करंट को एडवोकेट किया। अब यार एडिसन इतना ज्यादा प्रमोट कर चुके थे डीसी को, इतना ज्यादा इन्वेस्ट कर चुके थे कि अब वो वापस जाके ये नहीं कह सकते भैया डीसी बेकार है एसी पे आ जाओ, ना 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 ना। अब बात आ गई इज्जत की। तो यार एडिसन तो माने नहीं, तो टेस्ला ने वहाँ से जॉब छोड़ दिया, वहाँ से जॉब छोड़ दिया and he wanted to do on his own. यार अब उन्होंने क्या किया, ऑल्टरनेटिंग करंट पे एक्सपेरिमेंट्स किए and he came up with the idea of three phase induction motor. और मेरे सभी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के दोस्त ये जरूर जानते होंगे कि थ्री फेज इंडक्शन मोटर बहुत बड़ा आविष्कार है, बहुत बड़ा इन्वेंशन है और बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंटली यूज किया जाता है। अब लेकिन यार टेस्ला के पास पैसा तो नहीं, टेस्ला के पास बैकिंग तो नहीं, तो वो एक बिजनेसमैन के पास गए जो कि रेल कार्स पे काम कर रहे थे, वेस्टिंग हाउस, है ना, तो कुछ ऐसा ही नाम था, I might be wrong, I don't remember the name exactly, but उनके पास गए। अब इन्होंने क्या किया, टेस्ला ने अपने कुछ पेटेंट, अपने कुछ आविष्कार उन्हें बेच दिए, ठीक है, अब उन्हें बेच दिए। अब क्या था ना, उस समय पे एडिसन का स्ट्रॉन्ग होल्ड था पावर ट्रांसफर में, पावर इंडस्ट्री के अंदर एडिसन का स्ट्रॉन्ग होल्ड था। तो जो बिजनेसमैन थे वो भी इस मोनोपोली को तोड़ना चाहते थे and he went with Tesla कि भाई ठीक है, आप एसी का आविष्कार करो, आप एसी ट्रांसमिशन दिखाओ और I will invest in your idea, I will invest in your idea, but उसके लिए काफी सारी चीजें गिव अप करनी पड़ी टेस्ला को। So he sacrifice so much just for the benefit of the people, क्योंकि he knew AC transmission is better than DC, he knew exactly that. तो भैया अब उन्होंने एसी ट्रांसमिशन करना स्टार्ट किया। अब एसी ट्रांसमिशन उन्होंने ऐसे एरियाज से स्टार्ट किया जहाँ डीसी पहुँच ही नहीं पाया। जो रिमोट एरियाज थे देखो, वहाँ डिस्टेंस के कारण डीसी तो नहीं पहुँचता, तो वहाँ उन्होंने एसी से पावर अप किया, एसी से उन रीजन्स को पावर अप किया। अब यार ये चीज एडिसन को खराब लग गई कि भैया डीसी तो चला नहीं रहे, एसी पे चला रहे हैं। बट क्या होता है ना, एसी वायर जो आपने देखी है ना, ट्रांसमिशन लाइंस जो होती हैं, दे आर नॉट इंसुलेटेड। वहीं डीसी की वायर आप देखना, दे आर ऑलवेज इंसुलेटेड। अब इस वजह से वो एसी की वायर्स खतरनाक हो सकती थी, किसी को झटका लग सकता था, देयर वाज नो इंसुलेशन। और एसी इसीलिए भी ज्यादा पॉपुलर हुआ जब हमने ट्रांसफॉर्मर के आइडिया को एक्चुअल डिवाइस में बदल दिया। जब ट्रांसफॉर्मर एक्चुअल एग्जिस्टेंस में आ गया ना बेटा, तो आप वोल्टेज को स्टेप अप कर पाए। जब आप वोल्टेज को स्टेप अप कर पाए तो आप एसी ट्रांसमिशन लंबे डिस्टेंस तक कर सकते थे।
अब लेकिन एसी की वायर तो अनइंसुलेटेड थी, एसी की वायर तो अनइंसुलेटेड थी, तो क्या किया ना एडिसन ने बहुत सारे ये सब जो रोड पे जानवर चलते हैं ना, कुत्ते वगैरह होते हैं, इनको एसी से झटका दिया। इवन उन्होंने इतना तक किया कि किसी एक इंसान को इलेक्ट्रोक्यूट कर दिया एसी से, सिर्फ ये बताने के लिए कि एसी हानिकारक हो सकता है इंसान की जिंदगी के लिए। और फिर क्या हुआ, टेस्ला ने जहां जहां एसी इंस्टॉल किया वहां कई जगह पुअर इंस्टॉलेशन, इंस्टॉलेशन में गलती होने से भी कुछ हादसे हुए। अब इन चीज को भी एज अ सबूत यूज किया एडिसन ने कि भैया एसी बहुत डेंजरस है, एसी के लिए मत जाओ। तो ही टारगेटेड दैट एसी कि भैया एसी नहीं चलने देंगे। लेकिन इवेंचुअली क्या हुआ, द, अ, क्योंकि टेस्ला के पास भी बैकिंग थी बिजनेसमैन की, तो they got that contract of a fair, जो मैंने शुरू में बताया ना, मेला लगाया था एडिसन ने डीसी पावर से, तो वही आपको मिला, अ, अगला कॉन्ट्रैक्ट मिला टेस्ला को। तो ही also did the same thing but with the help of AC. और तब हमारी पावर अथॉरिटीज को लगा नहीं यार AC is a better thing to be done, और then we move to AC. ठीक है, तो यानी पहले था डीसी, डीसी में डिस्टेंस लिमिटेशन था because it can not be stepped up, तो वहां हमारा उसने रिप्लेस किया एसी ने डीसी को, क्योंकि एसी में ट्रांसफार्मर की मदद से we could easily step up the voltage. और फिर यार आगे की कहानी तो जानते हो, सिंक्रोनस जनरेटर्स वगैरह, ये सब चीजें, ये सब चीजें आ जाने से क्या हुआ, that we could easily step up each and every voltage, we could easily use the generation in AC, we can use the consumption in AC with the help of induction motor. तो इंडक्शन मोटर से एसी कंज्यूम हुआ, जनरेटर से एसी जनरेट हुआ, ट्रांसफार्मर से स्टेप अप हुआ, और ऐसे एसी ट्रांसमिशन पूरा पिक्चर में आया। तो ये चीज याद रखना यार, अगर आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स हो तो इतना तो हिस्ट्री पता भी होना चाहिए। मैं खुद हिस्ट्री का एक बहुत बड़ा फॉलोअर नहीं हूं, लेकिन जब इस तरह की चीजें होती है ना तो सुनने में मजा आता है। और बहुत सारे बच्चे जानते भी होंगे यार, इस पे एक मूवी भी है, देख सकते हो टाइम निकाल के, 21 वाले ना देखें, 2022 वाले देख लें भले ही। तो 2017 में एक मूवी आई थी करंट वॉर करके, तो वो बिल्कुल इन्हीं की स्टोरी पे बेस्ड है, तो देखना जरूर, it will be really really helpful. तो हिस्ट्री पढ़ने के और भी तरीके होते हैं, why some videos why some movies, तो वो ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है बिल्कुल। और बहुत सारे हिस्ट्री के टीचर्स भी बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं, Unacademy पे ही देख लो यार, इतने इतने तगड़े तगड़े टीचर्स हैं कि मैं तो खुद ये सोचता हूं कि शायद मैं अगर कभी, मैं आपको बताऊं, कभी भी मेरी लाइफ में भी एक था कि मेरे फादर चाहते थे मैं यूपीएससी के लिए जाऊं, लेकिन यार ये जो है ना हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी, जीके, ये सब ना अपने बस का रोग है नहीं। बट उस समय पे क्या है ना, ऑनलाइन एजुकेशन इतना पॉपुलर भी नहीं था। अब इंडिया के बेस्ट टीचर्स यार एक जगह पढ़ा रहे हैं ना, तो चीजें ज्यादा ईजी हो गई, ज्यादा एक्सेसिबल हो गई, और एक एवरेज बच्चा भी ये सपना देख सकता है, तो फिर मैं तो कर ही सकता हूं उस चीज को परस्यू। लेकिन अब कहाँ यार, अब आप लोगों के लिए बिजी हो गए हैं, आप लोगों के लिए टाइम निकालते हैं, तो अपने लिए कहाँ टाइम है।
चलो तो इसी बात पे आगे बढ़ते हैं। आई होप कि आपको ये क्लियर हुआ डीसी से एसी कब गए। अब आगे के चैप्टर में मैं इस पे फोकस करूंगा कि वापस एसी से डीसी क्यों आ गए, वापस एसी से डीसी क्यों आ गए, इस पे आगे बात करेंगे। अब यार देखो एसी में प्रॉब्लम क्या थी, एसी में आपको प्रॉब्लम क्या थी, लाइन चार्जिंग करंट जो होता है ना वो लेंथ के प्रोपोर्शनल है। तो जब बहुत ज्यादा लंबी लेंथ लेते हो तो लाइन चार्जिंग करंट बहुत ज्यादा हाई हो जाता है और इसकी वजह से बहुत ज्यादा लंबे डिस्टेंसेस पे नहीं जा सकते, बहुत लॉन्ग डिस्टेंसेस पे नहीं जा पाओगे। दूसरी बात, जो रिएक्टेंस होती है वो भी लेंथ के प्रोपोर्शनल होती है, डिस्टेंस बढ़ेगा रिएक्टेंस बढ़ेगी, पी मैक्स घटेगा। क्यों सर? क्योंकि बेटा देखो पी मैक्स हमने डिराइव किया था कि आइडियल सिनेरियो में भी क्या होता है, V S V R by X, है ना, तो it is inversely proportional to length. तो अगर यार पी मैक्स गिरता है ना, पी मैक्स अगर गिरता है तो स्टेबिलिटी गिरती है। मैंने आपको बताया था ना, stability is proportional to P max. ये power system स्टेबिलिटी वाले चैप्टर में भी डिराइव कराऊंगा। तो एक स्टेबिलिटी का और इशू आ गया एसी के अंदर, एसी के अंदर स्टेबिलिटी का इशू आ गया। दूसरी बात, एसी पावर ट्रांसफर की यार एक कंडीशन हमेशा ट्रू होनी चाहिए कि दोनों एंड पे फ्रीक्वेंसी सेम होनी चाहिए, और डीसी में तो फ्रीक्वेंसी होती नहीं, तो डीसी से तो कभी भी आप दो सिस्टम को कनेक्ट कर सकते हो। और आपको पता है इंडिया के अंदर भी पहले जब चार ग्रिड आपस में कनेक्ट हो गई थी ना, नॉर्दर्न, ईस्टर्न, नॉर्थ ईस्टर्न और, अ, वेस्टर्न ग्रिड, ये चार जब कनेक्ट हो गई थी तो सदर्न ग्रिड रह गई थी। अब ये सदर्न ग्रिड कैसे जुड़ी हुई थी? ये जुड़ी हुई थी HVDC लिंक से। क्यों? क्योंकि ना इसकी फ्रीक्वेंसी मैच नहीं करती थी अपनी बाकी की चार ग्रिड से, इसकी फ्रीक्वेंसी मैच ही नहीं कर पाती थी। तो लेटर ऑन बाद में फ्रीक्वेंसी मैच करा के आई थिंक 2013 के अंदर, 2013 के अंदर एक सिंगल पावर ग्रिड बनाया गया है जिसमें हमारी पांचों ग्रिड एक साथ कनेक्टेड है। One nation one grid one frequency, ठीक है। तो ये हमारे power system का नारा था, एक देश में एक ही ग्रिड होगी और एक ही फ्रीक्वेंसी होगी। बट उसके पहले we were using HVDC link. तो HVDC लिंक ना बेटा ये लिमिटेशन हटा देता है कि दोनों तरफ फ्रीक्वेंसी सेम होनी चाहिए। मेरे बच्चों ये बताओ यहां तक समझ आया, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? जल्दी से चैट और कमेंट बॉक्स में मुझे बता दो यार, समझ तो आ रहा है ना, मजा तो आ रहा है कि नहीं आ रहा है? क्योंकि बहुत प्रैक्टिकल टॉपिक है और बहुत प्रैक्टिकली ही इसके साथ मैं डील करने वाला हूं। चल, और यहां देखो एसी दिखा भी रखा है, ये टर्मिनल पलट रहे हैं ना बार बार, और इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो भी पलट रहा है, बट जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन जाएंगे करंट उल्टा ही जाएगा। That is AC, that is AC.
ठीक है, अब यार प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन की बात करते हैं तो पहले मैं सिस्टम समझा देता हूं, फिर इसका एक एक एलिमेंट समझाऊंगा। देखो सबसे पहले यार यहां आती है एसी, थ्री फेज एसी। अब इसके अंदर ट्रांसफॉर्मर की मदद से करते हैं स्टेप अप। तो देखो डीसी में यही तो समस्या थी ना कि high voltage पे नहीं जा सकते थे, there was no device available for step up. लेकिन एसी को तो कर सकते हो, तो एसी को पहले किया स्टेप अप, फिर यहां एससीआर वाला रेक्टिफायर लगाया, एससीआर वाला। ये एससीआर वाले रेक्टिफायर ने स्टेप अप किया, सॉरी एसी टू डीसी किया। तो पहले ट्रांसफॉर्मर से step up, then AC to DC, AC to DC. अब यार एसी टू डीसी करने के बाद हाईली इंडक्टिव लोड बनाते हो ना पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में, क्यों बनाते हो? ताकि आई नॉट कांस्टेंट रहे। तो यहां ये रिएक्टर लगा, देखो दिख रहा है ऊपर और नीचे रिएक्टर। अब आप कहोगे सर ये दो बक्से क्यों दिखाए हैं, इस पे अभी आता हूं। ये दो रेक्टिफायर हैं जो साथ में कनेक्टेड हैं सिक्स सिक्स पल्स के। तो सिक्स सिक्स पल्स के रेक्टिफायर का मिला के क्या बनता है? ट्वेल्व पल्स। क्या बनता है? Twelve pulse. इसीलिए देखो एक तो स्टार स्टार है, एक स्टार डेल्टा है, इन दोनों के बीच में मेरे भाई यहां ना थर्टी डिग्री का शिफ्ट है, क्योंकि सिक्स पल्स से ट्वेल्व पल्स जाने के लिए थर्टी डिग्री का शिफ्ट होना जरूरी है। आप कहोगे सर क्यों? ऐसे सोचो, सिक्स पल्स का पीरियड कितना होता है? सिक्सटी डिग्री होता है। तीन सौ साठ डिग्री में अगर बेटा छह पल्स आ रही हैं तो एक पल्स का ड्यूरेशन कितना है? Sixty degree. अब अगर आपको ट्वेल्व पल्स बनानी है तो आप पीरियड के आधे से शिफ्टिंग दे दो, यानी पीरियड सिक्सटी है तो थर्टी डिग्री का शिफ्ट दे दो। ऐसे ही सोचो, देखो सिंगल पल्स कन्वर्टर होता है यानी हाफ वेव रेक्टिफायर, उससे फुल वेव पे कैसे जाते हो, उससे फुल वेव पे कैसे जाते हो, उसके लिए दो डिवाइसेस आप यूज करते हो जो कि आपस में वन एटी डिग्री शिफ्टेड रहे। ठीक है, तो single phase single pulse rectifier का पीरियड क्या होता है? तीन सौ साठ। तो अगर आप एक सौ अस्सी की शिफ्टिंग दे दो ऐसे दो सिंगल सिंगल पल्स रेक्टिफायर में, तो you will get a two pulse converter और अ फुल वेव रेक्टिफायर। यार थोड़ा सा ना विजुअलाइज करना, एक वन पल्स रेक्टिफायर या हाफ वेव रेक्टिफायर से फुल वेव पे कैसे जाते हो? दो डायोड का यूज करके ना फुल वेव रेक्टिफायर बन जाता है। तो मैं ये कह सकता हूं दो हाफ वेव रेक्टिफायर से एक फुल वेव रेक्टिफायर बनता है, बट दोनों हाफ वेव रेक्टिफायर्स के अंदर शिफ्टिंग होनी चाहिए वन एटी डिग्री की। वन एटी डिग्री का मतलब क्या हुआ? Period by two, period by two की शिफ्टिंग। तो सेम चीज मैंने बोला, सिक्स पल्स से ट्वेल्व पल्स जाने के लिए थर्टी डिग्री का शिफ्ट चाहिए। बट ये सब बातें पावर इलेक्ट्रॉनिक्स की हैं, बहुत ज्यादा गहराई में जाने की जरूरत नहीं। अब ये डीसी रिएक्टर किस लिए आ गया? करंट को फ्लैट करने के लिए। फिर ये क्या आया? ये फिल्टर आ गया। ये क्या आ गया भैया? ये फिल्टर आ गया हार्मोनिक्स हटाने के लिए।
ठीक है। फिर डीसी सर्ज कैपेसिटर की सर्जेस अगर आएंगे तो ये रेक्टिफायर में ना जाए, सर्ज ऐसे नीचे निकल जाए, और फिर ये आगे क्या आ गई, डीसी लाइन। ऐसे ही दूसरे एंड पे क्या होगा, जैसे इधर रेक्टिफायर है तो बेटा दूसरे एंड पे होगा इन्वर्टर, दूसरे एंड पे इन्वर्टर। तो एकदम सेम सिस्टम ना दोनों जगह लगा होता है, सेम सिस्टम सेंडिंग और रिसीविंग दोनों एंड पे लगा होता है। तो इसके एक एक एलिमेंट की बात करते चलते हैं। सबसे पहले कन्वर्टर। तो यार देखो दो कन्वर्टर यूज करने पड़ते हैं, सेंडिंग एंड पे रेक्टिफायर और रिसीविंग एंड पे इन्वर्टर। रेक्टिफायर का सिंबल होता है थायरिस्टर पॉइंटिंग अपवर्ड्स, इन्वर्टर का सिंबल होता है थायरिस्टर पॉइंटिंग डाउनवर्ड्स। अब यहां ना नॉर्मल इन्वर्टर नहीं है जो आप पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ते हो, यहां इन्वर्टर होता है लाइन कम्यूटेटेड इन्वर्टर। अब जितने बच्चों ने पावर इलेक्ट्रॉनिक्स रीड किया है दे वुड नो कि लाइन कम्यूटेटेड इन्वर्टर क्या चीज होती है। That is a rectifier being operated as an inverter. तो बेटा ये भी एक्चुअल में रेक्टिफायर ही है, तो ये लाइन कम्यूटेटेड इन्वर्टर है। अब आप जानते होंगे लाइन कम्यूटेटेड इन्वर्टर कैसे बनता है, जब रेक्टिफायर का फायरिंग एंगल 90 से ऊपर रखते हैं, और जब रेक्टिफायर का फायरिंग एंगल 90 से नीचे रखते हैं तो वो रेक्टिफायर का काम करता है। 90 से ऊपर इन्वर्टर और 90 से नीचे रेक्टिफायर। तो मैंने देखो यही लिखा है कि रेक्टिफायर का फायरिंग एंगल 0 से 90 होता है और इन्वर्टर का फायरिंग एंगल 90 से 180। और मैंने ये भी लिखा है कि 12 पल्स कन्वर्टर का यूज करते हैं रिपल कम करने के लिए। अब आप कहोगे सर रिपल कैसे कम होता है? यार देखो जितनी छोटी पल्स होती है ना उतना कम उसके अंदर फ्लक्चुएशन होता है, ठीक है। 12 पल्स अगर लगाओगे तो उसके अंदर हार्मोनिक्स कम आएंगे, इसी को 24 पल्स कर देते तो और कम आ जाते, लेकिन यार 24 पल्स करने के लिए 12-12 वाले दो लगते, तो यानी कॉस्टिंग भी तो बढ़ती जा रही है, कॉस्टिंग भी तो बढ़ती जा रही है। 1 पल्स वाले दो लगाते हो तो 2 पल्स बनता है, 3 पल्स वाले दो लगाते हो तो 6 पल्स बनता है, 6 पल्स वाले दो लगाओगे तो 12 पल्स बनेगा। तो कहां तक कॉस्ट बढ़ाओगे, तो कहीं ना कहीं ट्रेड ऑफ करना पड़ेगा, समझौता करना पड़ेगा कॉस्ट में और क्वालिटी में, ठीक है, समझ रहे हो ना। और ये चीज तो यार देखो लाइफ में हर जगह है ना, बहुत क्वालिटी, बहुत हाई क्वालिटी प्रोडक्ट भी मिल रहा होगा मार्केट में, बट अगर उसे अपन अफोर्ड नहीं कर पाएंगे तो then we have to go for low cost alternative which might not be as high quality as previous one was, समझ रहे हो। तो थोड़ा सस्ते वाली आइटम उठानी पड़ेगी, भले ही क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज करना पड़े, हम अपने बजट के ऊपर नहीं जा सकते हैं। तो सेम चीज यार power system में भी है, एक बजट है ना यार, एक कॉस्टिंग है, क्योंकि बजट बढ़ गया तो आपका बिजली का बिल बढ़ जाएगा। आप कहोगे भैया 12 पल्स दो या 24 पल्स, मेरी जेब क्यों खाली कर रहे हो, 6 ही दे दो, मेरा और खर्चा कम करा दो, समझ रहे हो। तो कॉम्प्रोमाइज बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। अब यार देखो हार्मोनिक्स जो बनते हैं ना, एसी साइड पे ऑर्डर होता है NP plus minus one AC side पे, और आप जानते हो रेक्टिफायर में एसी साइड पे कौन से हार्मोनिक्स आते हैं भाई? बहुत अच्छे से मेरे सभी बच्चे जानते हैं जिन्होंने मुझसे पावर इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ा है। सर इसमें आते हैं करंट हार्मोनिक्स। ऐसे ही ना बेटा डीसी साइड पे आते हैं वोल्टेज हार्मोनिक्स। डीसी साइड पे ऑर्डर होता है एनपी, यहां आते हैं करंट, सॉरी वोल्टेज हार्मोनिक। ठीक है भाई। अब ये हार्मोनिक्स को कम करने के लिए यार यूज किया जाता है फिल्टर्स का। हार्मोनिक्स को कम करने के लिए किसका यूज करते हैं? फिल्टर्स का, जो इन हार्मोनिक को सिस्टम से हटा सके, जो इन हार्मोनिक्स को सिस्टम से हटा सके। तो एसी फिल्टर क्या करेगा? एसी साइड पे जो करंट हार्मोनिक है उसे हटाएगा। डीसी फिल्टर क्या करेगा? डीसी साइड पे जो वोल्टेज हार्मोनिक है उन्हें हटाएगा। तो दोनों साइड पे फिल्टर लगता है। देखो ये रहा डीसी फिल्टर और बेटा ये रहा आपका एसी फिल्टर। ठीक है, this is your AC filter. Clear हुआ? तो डीसी और एसी दोनों फिल्टर हम लोग यूज करते हैं, डीसी फिल्टर डीसी साइड पे और एसी फिल्टर एसी साइड पे। Is that clear? अब देखो यार स्मूथिंग रिएक्टर का क्या काम है। ये जो है ना डीसी रिएक्टर, इसको स्मूथिंग रिएक्टर भी कहते हैं। मैंने बताया ना जैसे पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर हाईली इंडक्टिव लोड होता है तो वो क्या करता है, वो आई नॉट को कांस्टेंट कर देता है। सेम चीज है ये स्मूथिंग रिएक्टर, ये हाईली इंडक्टिव लोड बना रहा है आपका और ये आई नॉट को क्या कर दे रहा है, constant. It makes the value of I naught constant. ठीक है, अब स्टैटिक वीएआर कंपेंसेटर, यार एक बात आपको हमेशा पता होनी चाहिए, चाहे रेक्टिफायर हो चाहे इन्वर्टर्स हो, इनका पावर फैक्टर कभी यूनिटी नहीं होता। रेक्टिफायर का जो पावर फैक्टर है, रेक्टिफायर का जो पावर फैक्टर है, देखो ये जो HVDC और FACTS है ना, ये दोनों टॉपिक आपके किससे रिलेटेड है, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स से। रेक्टिफायर का जो यार पावर फैक्टर होता है ना वो हमेशा लैगिंग होता है, और इन्वर्टर का जो पावर फैक्टर होता है वो लीडिंग होता है। दोनों को रिएक्टिव पावर की रिक्वायरमेंट होती है। अब आप कहोगे सर रिएक्टिव पावर क्यों चाहिए, तो बेटा ये मैंने पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में भी बात की थी, यहां हार्मोनिक्स के कारण पावर फैक्टर कभी भी यूनिटी नहीं आता है, तो इनको रिएक्टिव पावर चाहिए। अब यार वो रिएक्टिव पावर डीसी साइड से थोड़ी मिल सकती है, वो रिएक्टिव पावर कहां से मिलेगी, एसी साइड से। अब अगर वो रिएक्टिव पावर का मैं यूज करना चाहता हूं तो मुझे एसी साइड से खींचनी पड़ेगी। एसी साइड से अगर भैया पावर खींच ली तो क्या होगा, एसी साइड से जितना रिएक्टिव पावर खींचोगे उतना एसी साइड का पावर फैक्टर बर्बाद होगा, उतना ही एसी साइड का पावर फैक्टर खराब हो जाएगा। अगर बेटा एसी साइड का पावर फैक्टर गिरा तो ये हमारे सिस्टम के लिए, ये हमारी सप्लाई के लिए एक अच्छी बात नहीं होगी। It is not good at all, it is not good at all. And that is why, that is why AC side पे लगता है स्टैटिक वीएआर कंपेंसेटर। यहां पे दिखाया कंपेंसेटर, नहीं दिखा रखा, चलो हम दिखा देते हैं। तो यहां पे क्या लगेगा, एसवीसी। स्टैटिक का मतलब है it does not have any moving part, ठीक है। तो ये मैंने यहां पे दिखाया भी है, कैपेसिटर बैंक कुछ इस टाइप का होता है, this is the type of a capacitor bank. तो इसका यूज करके, इसका यूज करके आप पावर फैक्टर को इंप्रूव कर रहे हो। तो बेसिकली आप कर क्या रहे हो, आप ये कह रहे हो रेक्टिफायर या इन्वर्टर को जो रिएक्टिव पावर चाहिए वो सिस्टम ना दे बल्कि हमारा कंपेंसेटर दे दे। तो अगर वो रिएक्टिव पावर बेटा एक कंपेंसेटर ने दे दी तो हमारा काम हो गया, हमारा काम आराम से बन जाएगा, हमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। इसीलिए इसको एसी साइड पे लगा देते हैं। अब डीसी लिंक करंट पे आते हैं। तो देखो मैंने आपको पार्ट सारे एक्सप्लेन कर दिए, AC filter, DC filter, SVC, smoothing reactor, rectifier, inverter, सारे पार्ट हम लोग देख चुके हैं। अब यार देखो यहां पे क्या होता है, ये वोल्टेज V1 है, ये वोल्टेज V2 है और ये डीसी लिंक का करंट है आईडी। अब आप क्या कहते हो, अब आप सिंपल ऐसे कहते हो सर कि डीसी लिंक का करंट होगा V1 minus V2 by R. तो यार हमेशा ये याद रखना, DC link current always flows from higher voltage to lower voltage. Simple है यार डीसी का फंडा, डीसी में हमेशा करंट हायर वोल्टेज से लोअर वोल्टेज की तरफ जाता है। और कहां जाएगा, यहां कोई एंगल तो है नहीं वोल्टेज का, यहां वोल्टेज का कोई फेज तो है नहीं, तो क्या देख लो बस हाई से लो। लेकिन यार देखो एक चीज होती है, एक चीज हमेशा होती है कि जो पावर होती है ना, पावर होती है वी आई। तो मैं कहता हूं अगर वोल्टेज पॉजिटिव है तो पावर प्रोपोर्शनल टू आई, इसका मतलब है power flows in same direction as I. समझ रहे हो? यानी अगर लेफ्ट टू राइट जा रहा है करंट तो पावर भी जा रही है लेफ्ट टू राइट। लेकिन यार अगर वोल्टेज नेगेटिव ले लिया तो power proportional to minus I, इसका मतलब power flows opposite to I.
अब ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं सर, ये बच्चों मैं आपको क्यों बता रहा हूं, ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि बहुत बार HVDC में ना क्वेश्चन ऐसा बन जाता है कि वोल्टेजेस देके ये पूछ लेगा पावर किस तरफ जा रही है। तो पहले क्या करना, पहले करंट निकालना। करंट कैसे निकालोगे? करंट हमेशा जाएगा high voltage से लो वोल्टेज, हाई से लो वोल्टेज। अब वोल्टेज की पोलैरिटी देखना। अब बहुत बच्चों के माइंड में एक क्वेश्चन होगा, सर V1 की देखें या V2 की? तो बेटा ऑलवेज एक बात हमेशा याद रखना, always V1 and V2 have same polarity, यानी या तो दोनों पॉजिटिव होंगे या तो दोनों नेगेटिव। तो आपको वोल्टेज की पोलैरिटी देखनी है, किसी की भी देख लो, ठीक है, किसी की भी देख लो। अगर वोल्टेज पॉजिटिव है तो आप बोलोगे जिस डायरेक्शन में करंट जा रहा है उसी में पावर जा रही है, यानी हाई से लो वोल्टेज। और अगर वोल्टेज नेगेटिव है तो आप बोलोगे करंट तो जा रहा है हाई से लो, लेकिन पावर जाएगी लो से हाई। समझ गए? समझ में आया बढ़िया तरीके से? तो always V1 and V2 will have the same polarity. अब देखो HVDC के लिंक कितनी तरह के होते हैं। सबसे पहला बेटा लिंक होता है मोनोपोलर। मोनोपोलर का मतलब समझो, मोनो माने सिंगल और पोलर माने polarity, having a single polarity. तो यहां पे क्या होता है ना, यहां दोनों एंड्स के बीच में बस एक ही वायर होती है, बस एक वायर। अब आप कहोगे सर सिर्फ एक वायर क्यों, अभी तो आपने बताया था एक फॉरवर्ड होता है और एक रिटर्न होता है। तो बेटा यहां पे ना ground is used as a return path, ground is basically used as a return path. तो मैंने आपको यार एक चीज समझाई थी कि कभी भी एसी में ग्राउंड को रिटर्न की तरह यूज नहीं करते, क्योंकि अर्थ की इंपीडेंस बहुत ज्यादा होती है। लेकिन यार अर्थ का ना रेडियस, अर्थ का रेडियस ये मैं आपको पहले भी करा चुका हूं ट्रांसमिशन लाइन पैरामीटर में, अर्थ का रेडियस होता है 6400 किलोमीटर। तो अर्थ का resistance almost tending to zero होता है, ठीक है। तो earth can be used, earth can be used as return path in DC, ठीक है। एसी में नहीं यूज होता, लेकिन डीसी में बेटा it can be used as return path in DC, ठीक है। तो डीसी में रिटर्न पाथ का काम भी करेगा। तो यहां पे एक कंडक्टर रहेगा और अर्थ क्या रहेगा, रिटर्न पाथ। अब इस कंडक्टर की पोलैरिटी ना अक्सर नेगेटिव रखी जाती है, अब आप कहोगे सर नेगेटिव क्यों? नेगेटिव से ना कोरोना कम होता है। आप कहोगे सर कैसे? क्योंकि देखो नेगेटिव पोलैरिटी है तो इसके अराउंड जो भी आयनाइज्ड चार्जेस हैं, जो भी आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये उन इलेक्ट्रॉन्स को रिपेल करेगा, यानी उन्हें कंडक्टर के आजू बाजू इकट्ठा नहीं होने देगा। कंडक्टर के आजू बाजू जब आयनाइज्ड चार्जेस आते हैं वही तो कंडक्शन कराते हैं। लेकिन अगर बेटा इसने इलेक्ट्रॉन्स को रिपेल कर दिया, अगर इसने इलेक्ट्रॉन्स को पास में से हटा दिया, तो फिर क्या होगा? फिर कोरोना कम हो जाएगा। समझ में आई बात? अगर नेगेटिव पोलैरिटी है तो it repels the electron around the conductor and it does not let the corona discharge form around the conductor, इसलिए नेगेटिव पोलैरिटी इज प्रेफरेबल। ठीक है, अब आप कहोगे सर आपने एसी में ऐसा क्यों नहीं किया? अरे भाई एसी में वैसे भी हर आधी साइकिल के बाद पोलैरिटी बदलती है, तो polarity does not make any sense. अब बाइपोलर, बाइपोलर में एक्चुअल में दो वायर यूज होती हैं जो हमारा कन्वेंशनल मेथड है, एक फॉरवर्ड और एक बेटा रिटर्न, एक फॉरवर्ड और एक रिटर्न। ठीक है, तो यहां पे देखो अगर पॉजिटिव पोलैरिटी है, समझो यहां अगर पॉजिटिव पोलैरिटी है तो करंट की डायरेक्शन में ही पावर जाएगी। यहां पे नेगेटिव पोलैरिटी और ये रिटर्न पाथ की तरह यूज हो रहा है, तो करंट तो लेफ्ट आ रहा है लेकिन पावर अभी भी क्या जा रही है, राइट। तो पावर तो राइट ही जानी चाहिए ना, पावर जानी चाहिए सेंडिंग से रिसीविंग, पावर लौट के थोड़ी आनी चाहिए, सोर्स से लोड जानी चाहिए पावर। इसलिए एक कंडक्टर को फॉरवर्ड वाले को पॉजिटिव पोलैरिटी पे रखते हैं और रिटर्न वाले को नेगेटिव पोलैरिटी पे रखते हैं। तो एक फॉरवर्ड तो पॉजिटिव पोलैरिटी, दूसरा रिटर्न तो नेगेटिव पोलैरिटी। ठीक है, तो पावर हमारी दोनों ही केस में जा रही है सेंडिंग से रिसीविंग। तो यहां न्यूट्रल पॉइंट्स को ग्राउंड किया है। अब सर ऐसा क्यों किया है? यार देखो अगर एक भी वायर टूट गई ना तो ये मोनोपोलर की तरह काम कर जाएगा। दो में से अगर एक भी वायर आपकी ब्रेक होती है तो it can work as a monopolar link at half the rated capacity. अब आप कहोगे सर कैपेसिटी कैसे आधी हो गई? यार सीधी सी बात है, दो में से एक वायर बची तो कैपेसिटी आधी हो गई, वरना मैथमेटिकली सोचना है तो देखो इसमें भी पावर होगी वी आई और बेटा इसके अंदर भी पावर होगी वी आई। तो अब एक ही बचा ना तो वी आई रह गई, पहले कितनी होती टू वी आई, पहले टू वी आई होती, अब क्या रह गई वी आई। तो आधी कैपेसिटी पे मोनोपोलर की तरह काम कर सकता है एक वायर टूट जाने पे। अगला होता है होमोपोलर। होमो का मतलब होता है सेम, सेम।
तो यार ये है तो बाइपोलर की तरह ही, लेकिन यहां ना दोनों कंडक्टर की पोलैरिटी सेम है, यहां दोनों कंडक्टर की पोलैरिटी सेम है। ये बात क्लियर हुई? तो दोनों की पोलैरिटी सेम रखोगे then it is called as the homopolar. और यहां दोनों की पोलैरिटी क्या रखी जाएगी? नेगेटिव, नेगेटिव। तो इसमें भी क्या होता है, if one conductor breaks then it will work as a monopolar link. अगर यहां भी एक कंडक्टर ब्रेक हो जाए तो it will work as a monopolar link. अब ये तो चमक गया ना यार कि नेगेटिव पोलैरिटी से कोरोना कैसे कम होता है, क्योंकि नेगेटिव पोलैरिटी चारों तरफ के इलेक्ट्रॉन्स को रिपेल कर देती है। तो वो जो इलेक्ट्रॉन, अ, कंडक्टर के चारों तरफ जो आपका कोरोना के लिए चार्जेस आते हैं, they are removed, they are removed. अब यार एडवांटेजेस क्या हुई HVDC की? सबसे पहले, सबसे पहले मेरे भाई there is no distance limitation, क्योंकि लाइन चार्जिंग करंट क्या होता है? लाइन चार्जिंग करंट होता है ओमेगा सीपीएच वीपीएच। तो डीसी में बेटा ओमेगा रहेगा जीरो, तो आईसी इज ऑल्सो जीरो। फिर नो स्किन इफेक्ट, देखो स्किन इफेक्ट मैंने आपको पढ़ा रखा है बहुत डिटेल में एडी करंट से, तो स्किन इफेक्ट नहीं होगा, यानी यहां रेजिस्टेंस थोड़ा कम बनेगा, तो स्किन इफेक्ट ना आने से रेजिस्टेंस इज लेस। फिर देखो यार डीसी के अंदर रिएक्टिव पावर कंपेंसेशन वाला टॉपिक नहीं आता, क्योंकि डीसी में रिएक्टिव पावर होती ही नहीं है, है ना, डीसी में कोई रिएक्टिव पावर होती ही नहीं है, तो रिएक्टिव पावर कंपेंसेशन की जरूरत ही नहीं पड़ेगी वोल्टेज कंट्रोल के लिए। यानी अगर आपको वोल्टेज भी कंट्रोल करनी है तो there is no need of reactive power. Simple सा फंडा यार, high voltage transmission कर लो, तो high voltage transmission करने से करंट कम होगा, ड्रॉप अपने आप कम आ जाएगा, आपको कोई कंपेंसेशन करने की जरूरत नहीं है। फिर less corona and radio interference, तो यार यहां पे, यहां पे आपका रेडियो इंटरफेरेंस कम बनेगा क्योंकि यहां पे फ्लक्स कम बनता है। लेस कोरोना लॉस, क्योंकि यार देखो corona loss is proportional to F plus 25, तो for DC it is proportional to 25, ठीक है। नो स्टेबिलिटी प्रॉब्लम, बिल्कुल सही बात है। नो कॉन्सेप्ट ऑफ रिएक्टेंस या पावर एंगल। यार देखो वोल्टेज का जो एंगल होता है ना वही स्टेबिलिटी के अंदर पढ़ा जाता है, जिसे हम डेल्टा कहते हैं। लेकिन डीसी के अंदर तो वोल्टेज का एंगल होगा ही नहीं। अगर वोल्टेज का एंगल होगा नहीं तो हमें पावर एंगल के बारे में पढ़ना भी नहीं है, हमें पावर एंगल के बारे में पढ़ना ही नहीं है। तो that is no concept of the power angle.
अब ड्रॉबैक्स क्या होते हैं? पावर इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट काफी महँगा आता है और हार्मोनिक्स बनाता है, है ना, ये तो आप जानते हो, इसीलिए तो इतना सारा फिल्टर वगैरह लगा रहे हैं क्योंकि हार्मोनिक्स जनरेट होते हैं। दूसरा, पावर इलेक्ट्रॉनिक कन्वर्टर को रिएक्टिव पावर चाहिए होती है। मैंने बताया ना, रेक्टिफायर और इन्वर्टर दोनों रिएक्टिव पावर मांगते हैं एसी साइड से, इसीलिए हमने कैपेसिटर बैंक के बारे में बात की थी, they need the reactive power. और ये सिर्फ लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसमिशन पे काम आएगा क्योंकि शॉर्ट डिस्टेंस के लिए इसकी कॉस्टिंग बहुत ज्यादा है। यार देखो, अगर मान लो हजार किलोमीटर जाना है तो, तो महँगी कॉस्ट बर्दाश्त भी कर लें, लेकिन जहाँ एसी सस्ता पड़ रहा है वहाँ जबरदस्ती डीसी पे क्यों जाएँ, ठीक है, क्योंकि डीसी में आपका rectifier, inverter, filter, capacitor bank जाने क्या-क्या लगता है, तो कॉस्टिंग बढ़ जाती है। अब यार इतनी कॉस्टिंग अगर बढ़ रही है तो इसका फायदा तब होगा ना जब कुछ बड़ा काम करोगे, जब ज्यादा दूर ले जाना चाहोगे। तो देखो, जब कॉस्ट कंपेयर करते हैं ना, तो एसी की टर्मिनल कॉस्ट ना के बराबर होती है, एसी की टर्मिनल कॉस्ट ना के बराबर होती है, डीसी की टर्मिनल कॉस्ट ज्यादा है। लेकिन डीसी में सिर्फ दो ही वायर हैं, सिर्फ दो ही वायर हैं मेरे भाई, एसी में तीन या चार वायर रहेंगी। तो डिस्टेंस बढ़ने के साथ एसी की कॉस्टिंग ज्यादा तेजी से बढ़ती है as compare to DC. AC में ज्यादा वायर्स हैं तो वायर में कॉस्टिंग किस अनुसार होगी, जितनी लंबी वायर उतनी ज्यादा कॉस्ट। तो यहाँ चार वायर अगर लग रही हैं तो उनकी कॉस्टिंग ज्यादा पड़ेगी as compare to two wire, उसकी कॉस्टिंग ज्यादा आती है। इसीलिए ये एक पॉइंट पे जहाँ इंटरसेक्ट करते हैं इसको हम कहते हैं ब्रेक इवन डिस्टेंस। ये अप्रोक्सीमेटली होता है 600 किलोमीटर के आसपास, ठीक है। यानी यहाँ दोनों की कॉस्टिंग बराबर है, इससे ज्यादा डिस्टेंस के लिए डीसी सस्ता पड़ेगा और इससे कम डिस्टेंस के लिए बेटा एसी सस्ता पड़ेगा। तो डिपेंडिंग अपॉन आपको कितने डिस्टेंस पे पावर भेजनी है आप डिसाइड कर सकते हो whether you want to go for AC और you want to go for DC. तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये सारे फंडे समझ आए होंगे। इसमें न्यूमेरिकल बेटा एक ही जगह बनता है, वो कौन सी जगह है? वो जगह है आपकी करंट और पावर वाला। मैंने बताया ना पहले करंट निकाल लेना, हाई से लो वोल्टेज जाएगा, फिर पावर वोल्टेज की पोलैरिटी देख के पता चलेगी। पॉजिटिव तो same direction as current, negative तो अपोजिट डायरेक्शन। बाकी वन मार्क क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं सिस्टम के कंपोनेंट्स को लेके, एसी फिल्टर, डीसी फिल्टर, ये सब चीजों को लेके वन मार्क क्वेश्चन भी आ जाया करता है।
अब यार टाइम हो गया है क्विज का, टाइम हो गया है क्विज का, तो ट्रू एंड फॉल्स कराऊंगा, लेकिन आपको आंसर 15 सेकेंड्स के अंदर देना पड़ेगा। टाइमर चलेगा और आप जानते हो कि अगर आप दुनिया को बचाना चाहते हो तो बॉम्ब फटने से रोक लेना। कैसे रोकोगे? आंसर जल्दी देके। चलो पहला, HVDC is more economical at smaller distances. क्या HVDC सस्ता पड़ता है कम डिस्टेंसेस पे? कम ऑन एवरीबॉडी, बहुत इजी है। और यहां बम फटने वाला है भाई, and the time is up, this is false, है ना। HVDC अभी हमने देखा सस्ता पड़ता है लेकिन लंबे डिस्टेंस पे। Next one, HVDC system has zero corona loss. क्या HVDC का कोरोना लॉस जीरो होता है? ट्रू या फॉल्स? ट्रू या false? Come on everybody, come on, and the time is up. बहुत सही, बहुत सही भाई, बहुत सारे बच्चों ने आंसर सही दिया, it is false. Next, HVDC does system does not require reactive power compensation या reactive power support. Come on, true या फॉल्स? ट्रू या फॉल्स, जल्दी बताओ। And the time is up, this is also false. देखो यार, reactive power compensation not required, बिल्कुल सही बात है, वोल्टेज कंट्रोल के लिए इट इज नॉट रिक्वायर्ड, ठीक है। लेकिन बेटा reactive power is required for rectifier and inverter, ठीक है, उसके लिए तो चाहिए ही ना आपको। तो मैंने इसीलिए रिएक्टिव पावर सपोर्ट लिखा था कि रिएक्टिव पावर की जरूरत तो पड़ती है, बट लाइन में ना पड़ के एंड वाले रेक्टिफायर और इन्वर्टर में पड़ती है। Is that clear? चलो तो अब देखो मेरे भाई, HVDC के अंदर इतना ही हमें पढ़ना होता है, लेकिन अब अगर आपको मेरे और टॉपिक्स देखने हैं power system के, जैसे प्रोटेक्शन और लोड फ्लो, तो इस लिंक पे चले जाना। इस लिंक पे बहुत सारी क्वेश्चन सीरीज भी प्रेजेंट है जो कि आपको प्रैक्टिस में बहुत हेल्प आउट करेंगी, आपका लेवल काफी हद तक रेज कर देंगी। तो ये लिंक यार संभाल के रखना, सिर्फ आप लोगों के लिए जनरेट किया है ताकि आप लोग बेस्ट वे में तैयारी कर पाओ। अब इसके अलावा यार इंडिया की सबसे पहली video book bit dot ly slash gate live, ये वीडियो बुक के अंदर यहां पे सारे सब्जेक्ट्स के वीडियोस, सारे सब्जेक्ट के PDF arrange subject by subject, chapter by chapter. तो बेटा एकदम एकदम एक नंबर कंटेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है, बहुत अरेंज फॉर्म में, कोर्स की फॉर्म में दिया जा रहा है। तो ये लिंक मत भूलना, ये जो दो लिंक्स है ना, ये आपकी लाइफलाइन है, ये आपकी लाइफलाइन है अगर आप भी एक तगड़ी रैंक सिक्योर करना चाहते हो।
इसके अलावा यार देखो, अगर प्लस पे आते हो और अंकित ईएसई कोड लगाते हो तो वन ईयर का पड़ेगा twenty seven two twenty five, one and half year thirty four six fifty and two year thirty nine six hundred. But बेटा इसके अंदर मिलेगा क्या? सारे टॉप एजुकेटर की लाइव क्लास, उनके डेली प्रैक्टिस पेपर, उनकी वीकली क्विज, उनकी टेस्ट सीरीज, प्रैक्टिस क्वेश्चन, ठीक है, crash course, rank improvement batch and doubt clearing. तो इतने सारे फीचर मेरे भाई एक सब्सक्रिप्शन के अंदर, ठीक है। तो इतना सब जब एक साथ मिल जाता है तो क्या होता है कि एक टॉप रैंक लाना थोड़ा सा इजी हो जाया करता है। और आइकॉनिक पे जाओगे तो अंकित ईएसई कोड लगाना, वन ईयर का पड़ेगा बेटा forty five two twenty five और टू ईयर सिक्सटी सिक्स सिक्स हंड्रेड। इसमें आपको पर्सनल कोच, टीचर्स के साथ जूम कॉल करने का मौका, टीचर्स के साथ इंटरैक्ट करने का मौका, study material, within the same day doubt clearing, ये सारे फीचर आपको मिलते हैं along with whatever you get in plus. Plus में जो मिल रहा है वो तो मिलेगा, ऊपर इतना कुछ मिलता है कि एक एवरेज बच्चे को भी सही डायरेक्शन मालूम चलती है कि कैसे तैयारी करनी है। इसके अलावा यार ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है, तो आपको करना कुछ नहीं है, Unacademy ऐप डाउनलोड करके मुझे सर्च करके फॉलो कर लेना, ताकि जब जब मैं Unacademy पे लाइव आता हूं आपको ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन आएगा। You won't miss even a single class of mine. इसके अलावा ये है हमारी टीम का टेलीग्राम चैनल, बट मेरा पर्सनल टेलीग्राम चैनल ये है T dot M E slash gate A I R one. तो मेरे सारे लेक्चर के नोटिफिकेशन पीडीएफ बेटा आपको यहां पे मिलेंगे, तो ये चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। इस चैनल को अगर ज्वाइन कर लोगे तो काफी सारे पीडीएफ, काफी सारे वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। अब हमारे अदर चैनल्स देखो, mechanical, civil, Telugu, SSC JE, computer science, GATE question, electrical junction, पाठशाला, सॉरी पाठशाला एंड जीएस टर्मिनल। अब यार इसके अंदर देखो पाठशाला पे मिलता है आपको बेस्ट एनिमेटेड कंटेंट, जंक्शन पे आपको मिलता है सब्जेक्ट्स जैसे कि पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, ओपैम्प, एसएससी जेई के लिए एसएससी जेई और जीएस टर्मिनल, इनको फॉलो कर लो। पीवाईक्यूज के लिए बेटा गेट क्वेश्चन को, और अगर तेलुगु स्पीकिंग हो तो Unacademy गेट तेलुगु को। So thank you everybody, bye bye. इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना, और जैसा मैंने बोला था अगर वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट जरूर करना। मैंने शुरू में ही बोला था अगर मजा आए पढ़ने में तो कमेंट करके जाना, तो कमेंट करना चैट में नहीं, कमेंट सेक्शन में, क्योंकि मैं आपके सबके कमेंट्स रीड करता हूं और देखने में बड़ा मजा आता है कि आप लोगों को क्या लगा क्या नहीं। और इस चैनल का वो लाल वाला सब्सक्राइब बटन दबा के घंटी बजा देना ताकि रेगुलर रेगुलर आपको नोटिफिकेशन आता रहे। Thank you everybody and see you again tomorrow. Thank you.